अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक ऐसा नक्श जो आपको कागज़ पे बनाना है। जी हाँ, एक ऐसा wazifa जिसको बनाकर आप अपनी प्रेमिका को, अपने प्यार को अपने जीवन में वापस पा सकते हैं। और कुछ बार होता है, कई बार ऐसी समस्याएं आ जाती हैं कि आपकी जो प्रेमिका है या आपका जो प्रेमी है आपके जीवन में पहले तो था, लेकिन कुछ कारणों की वजह से, फैमिली प्रॉब्लम्स की वजह से वो आपके जीवन से चला गया है, लेकिन आप अभी भी उसे भुला नहीं पाए हैं। तो आज आपको एक तरीका बताते हैं कि कैसे आपको इस समस्या को अपनी ज़िंदगी से दूर करना है, कैसे आपको अपनी प्रेमिका को या प्रेमी को फिर से अपने वापस अपने जीवन में लाना है। इसके लिए दोस्तों कई बार ये भी होता है कि आप किसी से बहुत प्यार करते हैं, लेकिन कुछ समस्या की वजह से वो आपके जीवन से चला जाता है और फिर आप लोगों के बीच में झगड़ा हो जाता है, मनमुटाव हो जाता है, इमोशंस चेंज हो जाते हैं क्योंकि आप उनके टच में नहीं होते हैं, उनके ज़िंदगी में कोई और आने की कोशिश करने लगता है, उनका ध्यान उस तरफ चला जाता है। तो अभी जो मैं आपको बताऊंगी इसमें दो चीज़ें हम करेंगे कि अगर उनका मन कहीं और लग रहा है या उन्होंने या उनके ऊपर किसी और ने कोई नक्श किया हुआ है तो आप उसका काट भी निकाल सकते हैं। तो मैं आपको दो तरीके बताऊंगी जिससे कि आप इसे कर सकते हैं। पहला है जो कि इसको काटने का तरीका है जो आपको करना है, और दूसरा जो है वो ये है कि आपका जो उपाय है वो कैसे उनके ऊपर काम करने लग जाए। तो इस तरह से आपको पहले दो बनाने होंगे और उसके बाद इस तरह से इसे कीजिए। अब एक जो नक्श इसमें बना रहे हैं वो है कि उनके ऊपर अगर पहले से कुछ किसी ने किया हुआ है तो उसको आप काट सकते हैं, ठीक है। और दूसरा जो है वो ये है कि आप इसे जो आपकी समस्या है उसका समाधान आप निकाल सकते हैं। तो ये वाला जो है पहला नक्श है वो समस्या, पहली वाली समस्या को दूर करने के लिए, और ये दूसरा वाला जो है ये आपकी, आप जो चाहते हैं वो पाने के लिए है। तो ये इस तरह से मैंने आपकी सहूलियत के लिए यहाँ पर लिख दिया है। अब आपको इस पहले वाले में क्या-क्या लिखना है मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहला नंबर ये है, फिर ये है, इस तरह से आपको लिखना है यहाँ पर। यह है आपका काटने का नक्श, और पाने के लिए आपको यहाँ पर लिखना होगा।
इस तरह से आप इसे पूरा लिख लीजिए और यहाँ पर मैं इसमें आखिरी डिजिट लिख देती हूँ। उसके बाद आपको ये बता देती हूँ दोस्तों कि ये जो हम करने जा रहे हैं ये बेसिकली आप अपने प्यार को पाने के लिए कर रहे हैं। तो पहली बात तो बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि इसका गलत उपयोग ना करिएगा। अगर आप किसी से सच्चा प्रेम करते हैं, चाहते हैं कि वो आपकी ज़िंदगी में वापस आ जाए, तो ही आपको इसका उपयोग करना है और तभी ये सही तरीके से काम भी करता है। इसके अलावा दोस्तों अब आपने ये दो नक्श बना लिए, अब आपको यहाँ पर लिखना है अपना नाम। यहाँ पर आप अपना नाम लिख दीजिए। यहाँ पर आपको लिखना है अपनी मोहब्बत का नाम जिसे आप पाना चाहते हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पर अपनी मोहब्बत का नाम लिख सकते हैं। और ये दोनों आपने जब लिख लिए उसके बाद आपको इसे इस तरह से मोड़ना है। इसे मोड़ लीजिए और इसे आपको पांच बार मोड़ना है। पांच बार मोड़ने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, आपको जाना है ऐसी जगह पर जहां पर आपको कोई ना देखे। वहां पर जाकर आपको इसे जमीन के अंदर एक एक फुट गड्ढा खोदना है और उसके बाद उसके अंदर इसे दफन कर देना है। आप देखेंगे कुछ ही दिनों के अंदर अंदर आपका जो प्यार है, आपका जो जिसे आप प्यार करते हैं, आप चाहते हैं आपकी ज़िंदगी में वापस आ जाए, वो आपकी ज़िंदगी में वापस आ जाएगा। इसको आप कर सकते हैं। और आज के लिए बस इतना ही। जब आप इसे गड्ढे में गाड़ेंगे, ऊपर से मिट्टी डाल दें और उसके बाद अपने घर आ जाएं। घर आने से आपको ध्यान रखना है कि पीछे पलट के आपको नहीं देखना है और आपको घर आकर हाथ पैर धो लेने हैं, किसी से कोई बात नहीं करनी है। आप कुछ ही दिनों में इसका असर देखेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आपने हमारा वीडियो देखा और आप इसे ज़रूर की करके देखिएगा, क्योंकि ये सच में बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। ये आपके कार्य को ज़रूर पूरा करेगा। बहुत सारे लोगों ने इसको अपनाया है, इस उपाय को किया। अगर कोई और आपकी समस्या हो तो आप हमें कॉल लगा सकते हैं हमारे नंबर पर और हमसे बात भी कर सकते हैं। तो आज का वीडियो देखने के लिए शुक्रिया दोस्तों। शब्बा खैर।